परनर श्रीमती तमिल इशाही जी यहां इस कार्यक्रम का साहभागी बनकर अपने साथ यहां पर विराज रहे हैं उनको भी हम स्वागत समर्पन करते हुए हमारे प्रितम प्रधानी श्रीमान नरेंद्र मोडी जी से हम अनुरोध करेंगे इस समता मुर्ती का अनावरन सु अवसर पर वे समाज को और दुनिया को संबोधित करें और प्रेरना देंगे प्रितम श्रीमान नरेंद्र मोडी जी ओम असमत गुरुब्यो नमहा ओम स्रीमते रामानुजाय नमहा कारकम में हमारे साथ उपस्तित तेलंगना की राजपाल डॉक्टर तमिल साई जी पुझ्य श्री जीयर स्वामी जी केंद्रिय मंत्री मंडल के मेरे सायोगी श्री जी कष्ट्र रेडी जी श्रिमान डॉक्टर रामेश्वर राव जी भागवद विभीतियों से संपन्न सभी पुझ्य संतगान देवियों और सज्जनों आज मा सरस्वती की आराधना के पावन पर्व वसंत पंचिवी का सुव अवसर है माशार्दा की विशेज खुर्पा अवतार कि श्री रामानुजाचार्य जी की प्रतिमा इस अवसर पर स्थापित हो रही है मैं आप सभी को वसंत पंचिवी की विश्व कामनाय देता हूं मैं माश सरस्वती से ये प्रार्थना करता हूं कि जगत गुरु रामानुजाचार्य जी का ज्यान विश्व का पत्थ प्रदर्शन करे। साथियों हमारे यहां कहा गया है ध्यान मुलम गुरु मुर्ति अर्थात हमारे गुरु की मुर्ति ही हमारे ध्यान का केंद्र है क्योंकि गुरु के माध्यम से ही हमारे लिए ग्यान प्रगट होता है जो अबोध है हमें उसका बोध होता है अब प्रकट को प्रकट करने की ये प्रेर्णा सुक्ष्म को भी साकार करने का ये संकल्प यही भारत की परंपरा रही है हमने हमेशा उन मुल्यों और विचारों को आकार दिया है जो यूगों यूगों तक मानवता को दिशा दिखा सके आज एक बार फिर जगत गुरु स्री रामानुजाचारिय जी की इस भव्य विशाल मुर्ति के जरिये भारत मानविय उर्जा और प्रेर्णाओं को मुर्तस रूप दे रहा है रामानुजाचारिय जी की ये प्रतिवा उनके ज्ञान, वैराग्य और आदर्शों की प्रतिख है मुझे विश्वास है ये प्रतिवा न केवर आने वाली पीडियों को प्रेणा देगी बलकि भारत की प्राचीन पहचान को भी मजबूत करेगी मैं आप सभी को, सभी देश्वास्चियों को और पूरे विश्व में, विश्व में फैले रामानुजाचारिय जी के सभी अनुयाईयों को इस अवसर पर अनेक अनेक बधाई देता हूं साथ्यों, अभी मैं एक सो आठ दिव्य देशम मंदिरों के दर्शन करके आ रहा हूं आलवार संतों ने, जिन एक सो आठ दिव्य देशम मंदिरों का दर्शन, पूरे भारत में ब्रह्मन करके किया था कुछ बैसा ही सोभाग्य, मुझे आठ श्री रामानुजाचारिय जी की कुर्पा से यहीं मिल गया मानवता के कल्यान का जो यग्य उन्होंने ग्यारवी स्टब्दि में शुरू किया था वही संकल्प यहां बारा दिनों तक विभिन अनुस्ठानों में दोहराया जा रहा है पुझ्य स्री जीर स्वामी जी के सने से आज विश्वक सेन इस्टी यग्य की पुर्णा हुती में सामील होना का सवभाव्य भी मुझे मिला है मैं इसके लिए पुझ्य जीर स्वामी जी का विशेश रुप से आभार प्रगड करता हूं उन्होंने मुझे बताया है कि विश्वक सेन इस्टी यग्य संकल्पों और लक्षों की पूर्ती का यग्य है मैं इस यग्य के संकल्प को देश के अमरित संकल्पों की सिद्धी के लिए नत मस्तक हो करके समर्पित करता हूं इस यग्य का फल मैं अपने 130 करोर देश वासियों के सपनों की पूर्ती के लिए अर्पित करता हूं साथियों, दुनिया की अधिकाऊंस सब्यताओं में, अधिकाऊंस दर्शनों में, किसी विचार को या तो स्विकार किया गया है, या फिर उसका खंडन किया गया है. लेकिन भारत एक ऐसा देश है, जिसके मनिश्यों ने ज्ञान को खंडन, मंडन, स्विकृती, अस्विकृती, इससे उपर ही उठा करके देखा. स्वयम उससे उपर उठे, दिव्यत्रष्टी से उस विवात को देखा, हमारे यहां अध्वैत भी है, और द्वैत भी है, और इन द्वैत अध्वैत को समाहित करते हुए, स्री रामानुजाचार्य जी का विशिष्टाद वैत भी हमारे लिए पहरना है, रामानुजाचार्य जी के ज्ञान की एक अलग भव्यता है, साधान द्रस्ती से जो विचार परस पर विरोधाबासी लगते हैं, रामानुजाचार्य जी उन्हें बड़ी सहस्ता से एक सुत्र में पिरोधेते हैं, उनके ज्ञान से, उनकी व्याख्या से, सामान्य से, सामान्य मानवी भी उससे जुड़ जाता है, आप देखिए, एक और रामानुजाचार्य जी के भाष्यों में ज्ञान की पराकाश्टा है, तो दूसरी और वे भक्ति मार्क के जनग भी है, एक और वो सम्रुद्ध सन्यास परंपरा के संत भी है, और दूसरी और गीता भाष्य में कर्म के महत्व को भी अत्यंत उत्तम गुरूप में प्रस्तुत करते हैं, वो खुद भी अपना पूरा जीवन कर्म के लिए समर्पित करते रहें, रामानुजाचार्य जी ने संस्कृत ग्रंथों की भी रचना की और तमिल भाषा को भी भक्ती मार्ग में उत्तना ही महत्व दिया, आज भी रामानुज परंपरा के मंदिरों में थिरुप्पावाई, थिरुप्पावाई के पाट के बिना शायद ही कोई अनुष्ठान पूरा होता हो, साथियों, आज जब दुनिया में सामाजिक सुधारों की बात होती है, प्रगतिशिल्टा की बात होती है, तो माना जाता है, कि सुधार जड़ों से दूर जाकर ही होगा, लेकिन जब हम रामानुज चारे जी को देखते हैं, तो हमें एहसास होता है, कि प्रगतिशिल्टा और प्राचिन्ता में कोई विरोध नहीं है, ये जरूरी नहीं है, कि सुधार के लिए अपनी जड़ों से दूर जाना पड़े, बलकि जरूरी ये हैं, कि हम अपनी असली जड़ों से जूड़े, अपनी वास्तविक सक्ती से परिचीत हो, आज से एक हजार साल पहले तो रूडियों का दबाव, अंदविश्वास का दबाव, कल्पना के बहार कितना ज़्यादा रहा होगा, लेकिन रामा नुजा चारे जी ने समाज में सुधार के लिए, समाज को भारत के असली विचार से परिचीत करवाया, उन्होंने दलीतों, पिछणों को गले लगाया, उस समय जिन जातियों को लेकर कुछ और भावना थी, उन जातियों को उन्होंने विशे सम्मान दिया, यादवगीरी पर उन्होंने नारायन मंदीर बनवाया, जिसमें दलीतों को दर्शन पूजन का अधिकार दिया, रामानुजाचारे जी ने बताया कि धर्म कहता है, न जाति ही, न जाति ही कारणम, लोके गुणाहा कल्यान हे तवा, अर्थात संसार में जाति से नहीं, गुणों से कल्यान होता है, रामानुजाचारे जी के गुरू, स्री महापुर्ण जी ने एक बार, दूसरी जाति के अपने एक मित्र का अंतिम संस्कार किया था, उस समय रामानुजाचारे जी ने लोगों को भगवान स्री राम की याद दिलाई थी, उन्होंने कहा कि अगर भगवान राम अपने हाथों से जटायू का अंतिम संस्कार कर सकते हैं, तो फिर बेदभाव वाली सोज का अधार धर्म कैसे हो सकता है, ये अपने आप में बहुत बड़ा संदेश है। साथियों हमारी संस्कृति की ये विशेशता रही है कि सुधार के लिए हमारे समाद के भीतर से ही लोग निकलते हैं। यूगों से देखते आईए, समाज में जब भी कुछ बुराई के तत्म फैलने लगते हैं, कोई न कोई महापुरुष्वा अमारी बीच में से पैदा होता है। और ये हजारों वर्षों का अनुभव है कि ऐसे सुधारकों को हमेशां उनके कालगण में साय स्विकृति मिली हो या न मिली हो। चुलोतिया रही हो या न रही हो। संकट जेलने पड़े हो या न पड़े हो। विरोध भी सहना पड़ा हो। लेकिन उस विचार में उस तत्र में उतनी ताकत रहती थी। उनका कन्विक्षन इतना जबर्जस होता था कि वो समाज की बुराईयों के खिलाब लड़ने के लिए अपनी पूरी सक्ति लगा देते थे। लेकिन जब समाज इसे समझ पाता है तो जिसका कभी विरोध होता है उसको स्विक्रुती भी उतनी तेजी से मिलती है। सम्मान और आदर भी उतना ही मिलता है। यह इस बात का सबूत है कि बुराईयों के पक्ष में कूरितियों के पक्ष में अंदविश्वात के पक्ष में इन जनरल हमारे समाज में सोशल सैंक्षन नहीं होता है। जो बुराई से लड़ते हैं जो समाज को सुधारते हैं हमारे हाँ उने ही मान और सम्मान मिलता है। बाईयों और बेनों आप सब लोग रामानुजाचारीज के जीवन के बिभिन्न आयामों से परिचित है। वो समाज को सही दिशा देने के लिए अध्यात्म के संदेशों का भी प्रयोग करते थे और व्यावारिक जीवन का भी जाती के नाम पर जिनके साथ बेदवा होता था। रामानुजाचारीजी ने उन्हें नाम दिया थिरुकल्थार यानि लक्ष्मी जी के कुल में जन्मन लेने वाला श्रीकुल या देवी या जन्म वो स्नान करके आते समय अपने शिष्य दनुर्दास के कंदे पर हाथ रख कर आते थे। ऐसा करके रामानुजाचारीजी छुवा छुथ की बुराई को मिटाने का संकेत देते थे। यही वज़े थी कि बाबा साब आमबेड कर बाबा साब आमबेड कर जैसे समानता के आदुनिक नायक भी रामानुजाचारीजी की भरपूर प्रसोंसा करते थे। और समाज को भी कहते थे कि अगर सीखना है तो रामानुजाचारीजी की सिख्षा से सिखो। और इसलिए आज रामानुजाचारीजी की विशाल मूर्ती स्टेच्टी ओफ इक्वेलिटी इसके रूप में समानता का संदेश दे रही है। इसी संदेश को लेकर आज देश सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास के मंत्र के साथ अपने नए बविश्य की नीव रख रहा है। विकास हो, सबका हो, मिना बेद भाव हो। सामाजिक न्याएं सबको मिले, मिना बेद भाव मिले। जिने सदियों तक प्रताडित किया गया, वो पूरी गरिमा के साथ विकास के भागिदार बने, इसके लिए आज का बदलता हुआ भारत एक जुट प्रयास कर रहा है। आज सरकार जो योजना चला रही है, उनका बहुत बड़ा लाब हमारे दलीत पिछडे भाई बेहनों को हो रहा है। चाहे पक के घर देना हो या फिर उजवला का मुप्त कनेक्षन, चाहे पांच लाक रुपिये तक मुप्त इलाज की सुविदा हो या फिर बिजली का मुप्त कनेक्षन, चाहे जनधन बैंक खाते खोलना हो या पिर स्वच्छ भारत अभ्यान के तहर करोडों सोचालों का अंदिर्मान करना हो ऐसी योजनाओं ने बलीत, पिछडे, गरीब, शोसीत, बंचीत सभी का भला किया है मिना भेदवाव सबको ससक्त किया है, साथियों रामानुजाचारे जी कहते थे उर्ये गल्लुकुल बेड़ मिले अर्थात सभी जीव समान है वो ब्रह्म और जीव की एक्ता की बात ही करके रुकते थे था नहीं थे वो वेदान के सुत्र को स्वयम भी जीते थे उनके लिए स्वयम में और दूसरों में कोई भेद नहीं था यहां तक की उन्हें अपने कल्याण से ज़्यादा जीव के कल्याण की चिंता थी उनके गुरु ने कितने ही प्रयासों के बात जब उन्हें ग्यान दिया तो उसे गुप्त रखने के लिए कहा क्योंकि वो गुरु मंत्र उनके कल्याण का मंत्र था उन्होंने साधना की थी तपस्या की थी जीवन समर्पित किया था और इसलिए यह गुरु मंत्र मिला था लेकिन रामानिचा चाहरी जी की सोच अलग थी रामानुजय चाहरी जी ने कहा पतिश्चे एक एवाहम पतिश्चे एक एवाहम नरके गुरु पातकात सर्वे गच्छन्तू भवताम कुरुपया पर्मंपदम यानि मैं अकेला नरक जाओं तो भी कोई बात नहीं लेकिन बाकी सबका कल्यान होना चाहिए इसके बाद उन्होंने मंदीर के सीखर पर चड़कर हर नारी को वो मंत्र सुनाया हर नर को वो मंत्र सुनाया जो उनके गुरु ने उनके कल्यान के लिए दिया था समानता का ऐसा अम्रत रामानुजाचारी जी जैसा कोई महापुरुसी निकाल सकता था जितने वेद वेदान्त का वास्तविक दर्शन किया हो साथियों रामानुजाचारी जी भारत की एकता भारत की अखंडता का भी एक प्रदीप्त प्रेना है उनका जन्व दक्षिण में हुआ लेकिन उनका प्रभाव दक्षिण से उत्तर और पूरब से पस्चिमतान पूरे भारत पर है अन्नमाचारी जी ने तेलूग में उनकी प्रसंसा की है कनकदास जी ने कंणर भासा में रामानुजाचारी जी की महिमागाई है गुजरात और राजस्तान में अगर आप जाएंगे तो वहां भी अनेक संतों के उपदेशों में रामानुजाचारी जी के विचारों की सुगंद में मैसूस होती है और उत्तर में रामानंदिय परंपरा के गोस्वामी तुल्सिदाजी से लेकर कभिरदास तक हर महान संत के लिए रामानुजाचारी परम गुरू है एक संत कैसे अपनी आध्यात्मिक उर्जा से पूरे भारत को एक्ता के सुत्र में पिरो देता है रामानुजाचारी जी के जीवन में हम ये देख सकते हैं इसी आध्यात्मिक चेतना ने गुलामी के सैंकडो वर्सों के कालखन में भारत की चेतना को जागरत रखा था साथ क्यों ये भी एक सुखत संयोग है स्री रामानुजाचारी जी पर ये समारो उसी समय में हो रहा है जब देश अपनी आजादी के 75 साल मना रहा है आजादी के अमरत महोसों में हम स्वाधिंता संग्राम के इतिहास को याद कर रहे हैं आजदेश अपने स्वाधिंता सेनान्यों को कृतक्य सरदांजली दे रहा है अपने इतिहास से हम अपने भविशे के लिए प्रेणा ले रहे हैं उर्जा ले रहे हैं इसलिए अमरित महोसों का या आयोजन आजादी की लडाई के साथ साथ हजारों सालों की भारत की विरासत को भी समेटे हुए हैं हम जानते हैं भारत का स्वाधिंता संग्राम केवल अपनी सत्ता और अपने अधिकारों की लडाई भर नहीं था इस लडाई में एक तरफ अपनी वैशिक मान सिकता थी तो दूसरी तरफ जी और जीनेदों का विचार था इसमें एक और ये नस्लियस रेष्टता और भवतिक वाद का जुन्मात था तो दूसरी और मानवता और अध्यात्म में आस्था था अरिस लडाई में भारत विजय हुआ भारत की परंपरा विजय हुए भारत के स्वाधिंता संग्राम में समांता मानवता और अध्यात्म की वो उर्जा भी लगी थी जो भारत को रामानुजा चारी जी जैसे संतों से मिली थी क्या हम गांधी जी के बीना अपने स्वाधिंता संग्राम की कल्पना कर सकते हैं और क्या हम अहिंसा और सत्य जैसे आदर्सों के बीना गांधी जी की कल्पना कर सकते हैं आज भी गांधी जी का नाम आते ही वश्ण वजन तो तेने रे कईये ये धून हमारे अंतर मन में बजने लगती है इसके रचाईता नर्शी मेता जी रामानुजा चारी जी की भक्ती परंपरा के हिमान संत थे इसलिए हमारी आजादी की लड़ाई को जिस तना हमारी आध्धात्मिक चेतना उर्जा दे रही थी वही उर्जा आजादी के 75 साल में हमारे अमुर्द संकल्पों को भी मिलनी चाहिए और आज जब मैं भाग्यनगर में हूँ हैद्रावाद में हूँ तो सरदार पटेल जी का विशेश उलेख जरूर करूँगा वैसे किसंद रेडी जी ने अपने वक्त वेपड़ा विस्तार से उसके लिए कहा भाग्यनगर का कौन ऐसा भाग्यसाली होगा कौन ऐसा हैद्रावादी होगा जो सरदार पटेल की दिर्ग दर्ष्टी सरदार पटेल का सामर्थ और हैद्रावाद के आन बान सान के लिए सरदार साब की कुट निति को न जानता हो आज देश में एक और सरदार साब की स्टेची अफ इनिटी एकता की सपत दोहरा रही है तो रामानुजाचारी जी की स्टेची अफ इक्वालिटी समानता का संदेश दे रही है यही एक राष्टे के रुपे भारत की चीर पुरातन विशेस्ता है हमारी एकता सत्ता या सक्ती की बुनियाद पर नहीं खड़ी होती हमारी एकता समानता और समादर इस सुत्र से सुजित होती है और साथियों आज जब मैं तेलंगना में हूँ तो इस बात का जिक्र भी जरूर करूंगा कि कैसे तेलूगू कल्चर ने भारत की विविदता को ससक्त किया है तेलूगू कल्चर की जड़ों का विस्तार सद्यों में फैला हुआ है अनेक महान राजा रानिया इसके द्वजवाहक रहे हैं साथ वाहन हो काकातिया हो या विजय नगर सामराज्य सभी ने तेलूगू संस्कृति की पताका को बुलंद किया महान कभियों ने तेलूगू संस्कृति को सम्रुद्द किया है पिछले वर्षी तेलांग नामे स्थित तेरवी शतार्दी के काकातिया रुद्रेश्वर रामाप्पा मंदिर को विनेश को विश्वदरोहर सल गोशित किया गया है वर्ल्ट तूरिजम और्गनेशन ने पोचम पल्डी को भी भारत के सबसे बहतरीज तूरिजम विलेज का दरजा दिया है पोचम पल्दी की महिलाओं का हुनर पोचम पल्दी साडियां के रूप में विश्व विख्यात है ये वो संस्कृति है जिसने हमें हमेशा सद्भाव, भाईचारा और नारी शक्ति का सम्मान करना सिखाया है तेलू को संस्कृति की इस गवरवसाली परमपरा को अज तेलू को फिल्म इंडेश्टी भी पुरे आन-बान सांसे आगे बढ़ा रही है तेलू को सिनेमा का दाइरा सिर्फ उतना ही नहीं है जहां तेलू को बोली जाती है इसका विस्तार पूरे विश्व में है सिल्वार स्क्रिन से लेकर OTT प्लेट्फॉर्म्स तक इस क्रियेटिविटी की चर्चा चाही हुई है भारत के भार भी खुब प्रसंसा हो रही है तेलूगू भाषी लोगों का अपनी कला और अपनी संस्कृति के प्रतिय समर्पन सभी के लिए प्रहणा समान है साथियों आजहादी के 75 वे वर्ष में इस अमृत कान में स्री रामानुजा चारेजी की प्रतिमा प्रतेक देश्वासी को निरंतर प्रेडित करीगी मुझे पूरा भरोसा है आजहादी के अमृत कान में हम उन कूरुतियों को भी पूरी तरह समाप्त कर पाएंगे जिने खत्व करने के लिए स्री रामानुजा चारेजी ने समाज को जागरत किया था इसी भाव के साथ पुझ्य स्वामी जी का आदर पूर्वक दन्यवात करते हुए इस पवित्र आउसर में हिस्सेदार बनने के लिए आपने मुझे आउसर दिया मैं आपका बहुत आभारी हूँ विश्व भर में फैले हुए प्रभू रामानुजा चारेजी के विचारों से प्रभावित प्रेरित हर किसी को मैं अनेक अनेक शुब कामनाई देता हूँ मेरी बाणी को विराम देता हूँ आप सबका बहुत धन्यवाद जैश्रीमन नाराइन माननिया प्रधान मंत्री महोदे रामान जैचारे स्वामेजी